नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं sm news. बहुजन समाज के लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अच्छी खबर है कि एन टीवी चैनल्स के ऊपर बाबा साहब डॉक्टर बी आर Ambedkar का एक सीरियल आने वाला है, जिसको लोग देखने के लिए व्याकुल हैं और जिसको लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, क्योंकि उसका कारण है पूरे देश के अंदर उसका एडवर्टाइजमेंट बहुत ज़ोरों से हो रहा है। और जहां भी बहुजन समाज के लोग रहते हैं, S C, S T, O B C के लोग रहते हैं, वहां पर उन्होंने होर्डिंग, बैनर वगैरह सब लगाने शुरू कर दिए हैं और इसकी टी आर पी इतनी ज़बरदस्त आ रही है, लोग इसको बहुत अभी से पसंद कर रहे हैं और इसको देखना चाह रहे हैं। बहुजन समाज के लोग उस सीरियल को देखने के लिए बड़े व्याकुल हैं, क्योंकि बहुजन समाज के ही नहीं, आज पूरे देश के लोग उसको सीरियल को देखने के लिए बड़े उत्साहित हैं, क्योंकि उसका कारण है आर्टिकल 15 जैसी जो मूवी आई थी और वो छोटी सी मूवी थी जो छोटे हॉलों पे लगी थी, लेकिन वो देखते ही देखते कई करोड़ का बिजनेस करके चली गई। तो उसी को देखते हुए लोगों ने सोचा कि ये जो बाबा साहब की स्टोरी है, जब एक आर्टिकल इतना बड़ा बिजनेस दे सकती है तो बाबा साहब का सीरियल कितना बड़ा बिजनेस देगा, देगा। और इस पर सोचते ही तुरंत काम कर डाला जो समझदार डायरेक्टर थे उन्होंने। इस सीरियल की खूबसूरती यह है कि जब ये सीरियल शुरू होता है तो इस सीरियल के अंदर बाबा साहब डॉक्टर बी आर Ambedkar का छोटा सा करेक्टर आता है। जब वो स्कूल जाना शुरू करते हैं तो वहाँ पे देखते हैं छुआछूत, जात पात का भेदभाव देखते हैं, तो उनके मन में जो करेक्टर में इतना सुंदरता से प्रेजेंटेशन करा है, एक्सप्रेशन के साथ, म्यूजिक के साथ, साउंड के साथ, और बैकग्राउंड उसमें बहुत खूबसूरत है। इस सीरियल की इतनी बढ़िया खूबसूरती है कि इस सीरियल का जो डिज़ाइन करा गया है, जो बैकग्राउंड रखा गया है, जो साउंड रखा हुआ है, मेकअप, कॉस्ट्यूम, जितनी भी चीज़ें हैं बहुत सुंदर रखी गई हैं और इसका जो प्रेजेंटेशन है वो बहुत खूबसूरत रखा हुआ है। बाबा साहब को बहुत हष्ट-पुष्ट रूप से दिखाया गया है। बाबा साहब का जो करेक्टर निभा रहे हैं वो बहुत खूबसूरत देखने में लगता है और उसमें शुरू से ही प्रेजेंटेशन दिखाया जाता है। जब पानी एक है तो प्यास को किस, किसने बांटा, और जब शिक्षा एक है तो शिक्षा को किसने बांटा, और जब भगवान एक है तो फिर भगवान को किसने बांटा। इस तरीके का भेदभाव इस सीरियल के अंदर देखने में नजर आता है। और जो बाबा साहब को जिसने पढ़ा है, जिसने समझा है, वो जानते हैं कि ये सारी घटनाएं बाबा साहब के साथ हुई थी, क्योंकि उनको साथ में बैठने का अधिकार नहीं था, ना ही उनके बाल नहीं काटता था, रिक्शे वाला उनको कहीं छोड़ता नहीं था, बल्कि रिक्शे वाला अगर कोई बैठा भी लेता था तो पैसे भी लेता था और रिक्शा भी बाबा साहब से चलवाता था। तो इस तरीके का छुआछूत का इस सीरियल में दिखाया गया है। अब देखना यह है कि यह सीरियल किस तरीके से आके आपने आपको प्रेजेंट्स करता है और कहाँ तक इसमें सत्यता दिखाई गई है, क्योंकि जो इसका इंट्रो है, जो इसका प्रोमो है, वो बहुत खूबसूरत दिखाया जा रहा है और बहुजन समाज के लोगों को इसका बेसब्री से इंतजार भी है। बाबा साहब डॉक्टर बी आर Ambedkar ये सारी घटनाएं अपनी माता से शेयर करते हैं और पूछते हैं कि ये सब ऐसा क्यों है, हम लोगों को जातियों में किसने बांटा है, जाति किसने बनाई है। तो माँ को एक छोटे से बालक की बात समझ में नहीं आती है और माँ एक साधारण सा जवाब देती है कि ये सब मुझे नहीं पता। तब डॉक्टर बी आर Ambedkar बोलते हैं, कहते हैं जब मैं अपनी एक किताब लिखूंगा और उस किताब के अंदर सबको बराबर का अधिकार दूंगा और उसमें समानता का अधिकार दूंगा, जिसमें मंदिर भी जा पाएंगे, मस्जिद भी जा पाएंगे, गुरुद्वारे भी जा पाएंगे, और उसमें कोई जाति भेदभाव कुछ नहीं होगा, उसमें समानता का अधिकार होगा। बाबा साहब डॉक्टर बी आर Ambedkar ने अपनी वो बात पूरी कर दिखाई और संविधान की रचना करी। उन्होंने ढेरों सारी किताबें लिखी, उन्होंने आरबीआई का गठन किया और इस समाज के अंदर बहुजन समाज, जिसे शोषित वंचित समाज कहा जाता है, उसको बराबरी का अधिकार दिलाया। और आज जो लोग सूटेड बूटेड होके आईएएस आईपीएस डॉक्टर बन जाते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ बाबा साहब की बदौलत बनते हैं। और पार्लियामेंट में भी बैठ के जो गांव के किसी भी तरीके की कोई भी जाति का व्यक्ति आज सीएम बन सकता है, मिनिस्टर बन सकता है, वो भी सिर्फ और सिर्फ बाबा साहब डॉक्टर बी आर Ambedkar की वजह से। उसका एक बहुत बड़ा कारण है। दुनिया के अंदर जो सबसे खूबसूरत संविधान है वो है भारत का, और भारत का संविधान इतना खूबसूरत है जिसमें समानता बराबरी का अधिकार देता है। तो इस सीरियल को बिल्कुल भी देखना ना भूलें। साढ़े आठ बजे से शुरू होगा चैनल एंड पे। और बाबा साहब का ये जो सीरियल है आज इसको सभी लोग देखना चाह रहे हैं, क्योंकि इसमें सभी जाति के लोग देखना चाहते हैं उस संघर्ष को बाबा साहब के, जो बाबा साहब ने अपने टाइम में देखा था।
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।